हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, पीएबी से जुड़ी एक बहुत बड़ी न्यूज़ सामने निकल के आई है। जैसे कि आप देख रहे हैं, एमपी पीएबी के चेयरमैन बदले केसरी गए श्रीवास्तव नियुक्त। भोपाल समाचार में ये पूरी न्यूज़ दी गई है दोस्तों। जैसे दोस्तों आप देख रहे हैं, मध्य प्रदेश में व्यापम घोटाला 2022 की गूंज के बीच प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल के चेयरमैन आईसीपी केसरी रिटायर्ड हो गए हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने सीनियर आईएएस मलय श्रीवास्तव को पीएबी का नया चेयरमैन नियुक्त किया है। सामान्य प्रशासन विभाग मध्य प्रदेश शासन द्वारा इस संबंध में आदेश जारी कर दिया गया है। मलय श्रीवास्तव 1990 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हैं। न केवल सीनियर और अनुभवी हैं, बल्कि मुख्यमंत्री जी के गुड बुक में पहले पन्ने पर हैं। मध्य प्रदेश की ब्यूरोक्रेसी में मलय श्रीवास्तव अक्सर चर्चा में बने रहते हैं। सन 2016 में तो वे आयकर विभाग में मलय श्रीवास्तव से एक दशमलव पचास करोड़ रुपए टैक्स मांग लिया था। वैसे मलय श्रीवास्तव की गिनती मध्य प्रदेश की ईमानदार अफसरों में होती है, परंतु मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड में कुछ चर्चाएं भी हुई थी। कौन बताएगा सर्वर रूम में कौन था? तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि वर्ग तीन से संबंधित इस समय बहुत बड़ी जो है जांच चल रही है, जिसके विषय में यहाँ पर बताया गया है कि चेयरमैन आईसीपी केसरी ने सूचित और पारदर्शिता के नाम पर सवालों को दबाने की कोशिश की। रिटायर्ड होने वाले थे, इसलिए मामले को फटाफट न बताया। जांच किसने की, जांच के बिंदु क्या थे, जांच का आदेश कब जारी हुआ और जांच रिपोर्ट प्रस्तुत हुई या नहीं, कुछ नहीं पता। एक बयान जारी करके जांच की बात की और दूसरा बयान जारी करके जांच रिपोर्ट बता दी। यहाँ पर पता चल गया कि जो कुछ हुआ है वह परिवहन मंत्री श्री गोविंद सिंह राजपूत के कॉलेज के कंप्यूटर सर्वर रूम में हुआ है, लेकिन ये कौन बताया कि परीक्षा के समय सर्वर रूम में कौन था। मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण खबरें तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस समय की ये सबसे बड़ी न्यूज है दोस्तों। वर्ग तीन की विस्तृत जांच रिपोर्ट जो है दोस्तों वो बहुत जल्दी सामने आए और जो दोषी हैं उन्हें जो है दोस्तों उस हिसाब से सजा भी मिलनी चाहिए, जिससे कि जो मेहनत करके पास हुए हैं उनको उनकी ज्वाइनिंग मिल जाए दोस्तों। यही हम सभी की मांग है। आप इस विषय में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। ये वीडियो सूचना मात्र था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद।